यह बहुत पहले की बात है एक जंगल में सारे जानवर मिल जुलकर और आजाद रहते थे ऐसे में उस जंगल में एक बुढ़ा शेर आया और बच्चों को सब जानवरों को अपनी मर्जी से मार कर खाने लगा इस से परेशान होकर सब जानवरों ने एक निर्ने लिया और शेर से मिलने गए इस जंगल के हम जानवरों ने एक निर्ने लिया है वैसा निर्ने हम मेंसे हर रोज एक जानवर आपका भोजन बन कर आएगा नहीं, मैं क्यों तुमारी बात मानूं ऐसे ही चलता रहा तो थोड़े ही दिनों में हम सब बर जाएंगे फिर आपको खाना नहीं मिलेगा न आप भी बुड़े होगे, शिकार नहीं कर सकते सारे जानवरों की फरियात सुनकर शेर ने कहा ठीक है अब बच्चों हर रोज एक जानवर शेर का भोजन बन कर जाने लगा एक दिन खरगोश की बारी आई, खरगोश नियमित समय पर न जाकर जान बूच कर देर करने लगा हाँ इतनी देर क्यों, तुम्हें खाने से अब भूग भी नहीं मरेगी मेरे साथ एक और जानवर भी आया, लेकिन उसे रास्ते में एक और शेर ने खा डाला इस जंगल में मुझसे ज्यादा बलवान शेर और है क्या? मुझे दिखाओ आईए महराज खरगोश उस शेर को एक कुए के पास ले गया महराज, वो शेर इस कुए के अंदर चिपा है शेर उस कुए में ज्हांका, वहाँ उसे अपना ही प्रतिबिम्ब दिखाई दिया उसे दूसरा शेर समझ कर उसे माहने के लिए कुए में कूट पड़ा कुए से बाहर निकल नहीं पाया और बेचारा मर गया तो बच्चो इस तरहे खरगोश ने अपनी चतुराई से उस शेर से जंगल के सभी जानवरों को छुटारा दिलाया सभी जानवरों ने खरगोश की तारीफ की और सारे जानवर खुशी खुशी फिर से जीने लगे कर दो कि कर देंprotने रानवरों को कि मिला है जीत कर सकती यानवरों कर दो दो कि झांवरों की लिए Maa